Hello viewer, आप सभी का मेरे इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो के जरिए हम जानेंगे कि जो छोटे छोटे सेंटेंस या बड़े बड़े जो सेंटेंस है, आखिर इसका बनाने का तरीका क्या है। तो इन सब का एक ही तरीका है, subject plus verb plus object. इन तीनों को आप जान जाते हैं तो आपका जो सेंटेंस बनाने का जो तरीका है वो आपको बहुत ही आसान लगेगा। चलिए जानते हैं सबसे पहले subject. किसी सेंटेंस में किसी व्यक्ति या वस्तु के बारे में कुछ कहा गया हो तो वही उसका subject कहलाता है। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, आई ईट अ मैंगो, मैं एक आम खाता हूँ। तो यहाँ पर मैं के बारे में कुछ कहा जा रहा है कि वो कुछ करता है, इसलिए जो मैं है अर्थात आई, आई क्या हो गया आपका subject हो गया। उसी प्रकार Verb, Verb क्या बताता है, जो subject के द्वारा कुछ क्रिया की जा रही है, अर्थात कुछ होना कुछ करना, जैसे हंसना, बोलना, खाना पीना, रोना, हंसना, ये जितने भी चीज़ें हैं ये क्या है, कुछ क्रिया है। क्रिया अर्थात english में इसे हम Verb बोलते हैं। यही ये क्या कहला रहा है आपका, Verb कहलाता है। तो इट क्या हो गया आपका, Verb. उसके बाद बात करते हैं Object. Object आखिर होता क्या है, तो Object के बारे में मैं बता दूं, subject और Verb के द्वारा कुछ प्रभाव पड़ता है किसी अगले वर्ड पर, तो वही आपका Object कहलाता है। जैसे उदाहरण मैंने दिया है आई ईट आ मैंगो, यहाँ पर आई के द्वारा Verb के द्वारा बताया जा रहा है कि मैंने आम, मैं, मैं आम खाता हूँ, मैं आम खाता हूँ। तो यहाँ पर मैं के द्वारा आम खाया जा रहा है तो क्या होगा, कुछ प्रभाव पड़ेगा कि आम खत्म हो जाएगा। तो आम ही क्या है यहाँ पर आपका Object. तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी कि subject क्या है, Verb क्या है, Object क्या है। इसके बाद की जो आने वाली क्लासेस है उस क्लासेस में हम देखेंगे ट्रिक के माध्यम से जो Verb के अलग-अलग फॉर्म है उसे हम कैसे याद करें, जिससे हम टेंस का या कोई भी सेंटेंस जो बनाना है उसमें हम में जो परेशानी होती है वो बिल्कुल ना हो। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आने वाली वीडियो की जो नोटिफिकेशन है आपको पहले मिले, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।